अभी तक जो जो भी पढ़ा हमने, processes, record types, page layout कैसे मैप होते हैं, पिकलिस्ट फील्ड्स कैसे कंट्रोल होंगे, प्रोसेस कैसे बनेंगे, क्या यूज होता है, वो सारा कुछ देखा। अभी जो नेक्स्ट देखने वाली चीज़ है वो ये है कि लाइटनिंग ऐप बिल्डर क्या है और उससे क्या होता है। तो जो लाइटनिंग ऐप बिल्डर होता है salesforce में, अगर हम उसकी बात करें तो लाइटनिंग ऐप बिल्डर मतलब एक ऐसा टूल कह सकते हो उसको, जो कि जिसका यूज करके हम पूरा का पूरा एक नॉर्मल प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं अगर हमें कोडिंग की जरूरत ना हो। ठीक है, अगर हमें नॉर्मल कोई एप्लीकेशन बनाना हो, जैसे कि लेट से नॉर्मल इनवॉइस मैनेजमेंट का एप्लीकेशन बनाना है या फिर हमें एक्सपेंस मैनेजमेंट का कोई ऐप बनाना है, तो admin साइड हम अभी admin की बात कर रहे हैं तो हम admin साइड ही करेंगे। तो अगर हमारे पास अ, कोई भी ऐसा कुछ है जिसमें हम इनवॉइस मैनेजमेंट का बना सकते हैं जहाँ पे हम कोडिंग इन्वॉल्व ना करें, या फिर हम एक्सपेंस मैनेजमेंट का बना सकते हैं जहाँ पे हमें कोडिंग की जरूरत नहीं है। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें कुछ अ, थोड़े बहुत छोटे छोटे एप्लीकेशन हम बना सकते हैं, ऐसा उसमें है। हमारा लाइटनिंग ऐप बिल्डर में ये कैपेबिलिटी है कि हम ऐसा कुछ कर सकते हैं। ठीक है, तो अब इसमें तीन तरह के पेजेस होते हैं, क्योंकि Lightning app builder is mostly on the page. ठीक है, तीन तरह के पेज होते हैं। एक होता है Lightning Record page, एक होता है लाइटनिंग ऐप पेज, और एक होता है lightning home page. Lightning record page पे हम काम कर चुके हैं, बट हमने हमें पता नहीं था कि ये Lightning Record page होता है, तो इसलिए हमने कभी देखा नहीं। ठीक है, अब अगर हम चलें salesforce में, बेसिकली जैसे कि इसका नाम है Lightning Record page, तो ये करता क्या है कि Lightning Record page जो हमारा पेज जो बेसिकली रिकॉर्ड डिटेल पेज है किसी भी एक उसका ऑब्जेक्ट का, वही Lightning Record page है। हर एक ऑब्जेक्ट का बाय डिफॉल्ट एक Lightning Record page होता है, बट हम नया भी बना सकते हैं डिपेंडिंग ऑन आवर रिक्वायरमेंट। हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से नया रिकॉर्ड पेज भी बना सकते हैं, हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से नया ऐप पेज बना सकते हैं, ऐसे ही होम पेज बना सकते हैं। ठीक है, तो अगर हम चलें salesforce में, जैसे हम salesforce में लॉगिन है तो ये जो होम है, ये जो दिख रहा है, ये होम पेज, यही लाइटनिंग होम पेज है एक्चुअली में जो यहाँ पे दिख रहा है।
जी।
ठीक है, यहाँ पे कई सारी चीजें दिख रही हैं, टुडेज टास्क, टुडेज ये असिस्टेंट, ये सब।
हम्म,
हम अपना कैसे बनाएंगे, क्या करेंगे वो बाद में देखेंगे। अभी हम बात करते हैं Lightning Record page पे। तो जैसे हम यहाँ पे गए स्टूडेंट्स पे, हम सॉरी स्टूडेंट्स पे गए और कोई भी एक हमने स्टूडेंट्स ओपन किया स्टूडेंट को, तो यहाँ पे अगर देखो तो ये साइड में इधर रिलेटेड आ रहा है, ठीक है, इधर एक्टिविटी आ रहा है, और स्टूडेंट, हाँ स्टूडेंट का पेरेंट कोई नहीं है तो ठीक है, आई थिंक कॉलेज होना चाहिए बट अभी नहीं है कॉलेज, ठीक है।
हम्म, हम्म।
बट ऐसा कुछ है तो ये जो है ये एक्चुअली में Lightning Record page है। इस इस डिटेल के अंदर जो इंफॉर्मेशन आ रहा है वो ये इतना पेज लेआउट से आ रहा है बस, ये पेज लेआउट से आ रहा है। ये जो बटन यहाँ पे दिख रहा है ये ये सब बटन पेज लेआउट से कंट्रोल हो रहा है। बाकी सब कुछ जो आ रहा है वो आ रहा है Lightning Record page से। जैसे कि ये रिलेटेड है और इसको छोड़ देते हैं। अगर हम कोई एक अकाउंट देखें या अपॉर्चुनिटी देखें उसमें बहुत कुछ होगा, ठीक है। हम कोई भी एक अकाउंट खोलें तो जैसे इसमें कई सारे रिलेटेड लिस्ट हैं, ठीक है। तो ये सब अ, मतलब ये रिलेटेड टैब हो गया, ये डिटेल टैब हो गया। हमें कोई एडिशनल टैब बनाना हो यहाँ पे तो वो भी कर सकते हैं। जैसे इधर एक्टिविटी हो गया, चैटर हो गया, ठीक है। यहाँ पे हम कुछ भी डाल सकते हैं, एबीसी। तो ये सब जो है ये ये जो ऐसे बन रहा है ये एक्चुअल में जो लेआउट है नए तरह तरह का लेआउट है वो Lightning Record page से बनता है। अब इसका अगर हम डुप्लीकेट करके एक बारी क्लासिक में देखें, ठीक है। क्लासिक में अगर देखोगे तो सब कुछ एक पेज में ही दिखता है और एक ही उसमें एक ही वो रहता है, स्क्रॉल करते रहो स्क्रॉल करते रहो, ठीक है।
हम्म।
जैसे कि हम स्विच टू क्लासिक करें यहाँ पे, मतलब यूजर नेम पे क्लिक किया एंड then यहाँ से स्विच टू क्लासिक, ठीक है। यहाँ पे अगर हम स्विच टू क्लासिक करते हैं तो और यहाँ पे अकाउंट वही वाला खोल लेते हैं इधर रिसेंट से, तो इधर अगर देखोगे तो जो यहाँ पे देखोगे वो ये देखोगे कि ये जो चैटर वाला ऑप्शन है ये ऊपर आ जाता है, ठीक है। बाकी सारा कुछ एक ही पेज में रहेगा। ये आपका डिटेल हो गया, उसके नीचे ये रिलेटेड हो गया, ठीक है।
हम्म। जी।
इसमें कोई ऐसा नहीं टैब वाला सिस्टम नहीं है। बट लाइटनिंग में क्या होता है कि वो ये टैब वगैरह होता है, हम डिसाइड कर सकते हैं कि हमारा कौन सा टैब कहाँ दिखेगा, क्या दिखेगा, ये चीजें, ठीक है। तो बनता कैसे है अब उसके दो तरीके हैं। अगर हमें इसे ही मॉडिफाई करना हो, इसमें ही कुछ ऐड करना हो तो कैसे करेंगे, या फिर हमें अपना खुद का बनाना हो तो कैसे करेंगे, वो दोनों चीजें हैं। तो पहले हम इसको मॉडिफाई करके देख लेते हैं।
जी।
अब इसको मॉडिफाई करना है तो ये जो गियर आइकॉन है, ये जो टॉप में जो ये गियर आइकॉन है, लेफ्ट मतलब राइट से एक दो तीस, तीसरे नंबर पे जो आइकॉन है, ठीक है, इस पे क्लिक करोगे। इससे क्लिक करके पहले सेटअप पे भी जाते थे, है ना, अभी तक इसका यूज सेटअप के लिए ही किया है, है ना।
हाँ जी। हम्म,
बट इसमें नीचे अगर देखोगे तो दो ऑप्शन और आता है, एडिट ऑब्जेक्ट और एक आता है एडिट पेज, ठीक है। एडिट ऑब्जेक्ट पे क्लिक करोगे तो ये क्या करेगा, ऑब्जेक्ट मैनेजर पे अकाउंट ऑब्जेक्ट खोल देगा, ठीक है। जैसे इस पे क्लिक करोगे ये ऑब्जेक्ट मैनेजर पे लेके जाएगा और अकाउंट ऑब्जेक्ट ओपन कर दिया उसने, ठीक।
जी।
लेकिन अगर उसके ऊपर जो ऑप्शन है एडिट पेज, अगर इस पे क्लिक करोगे तो ये एक्चुअली में आपको लेके जाएगा जो एग्जिस्टिंग Lightning Record page है उस पे लेके जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्या दिखा रहा है, अकाउंट रिकॉर्ड पेज ये लिखा हुआ है। ठीक है, ऊपर देखोगे तो विजुअल एडिटर ऐप बिल्डर।
हम्म,
अभी हम क्या बात कर रहे थे, लाइटनिंग ऐप बिल्डर्स की, लाइटनिंग ऐप बिल्डर पेजेस, है ना।
हाँ जी। हम्म,
तो ये ऐप बिल्डर है, इसका यूज करके हम अ, मतलब बहुत कुछ कर सकते हैं, पूरा का पूरा ऐप जो हमने बात करी वो बना सकते हैं। ठीक है,
जी।
अब यहाँ पे देखो, अगर एक चीज देखें हम, जब हम कोई भी अकाउंट ओपन करते हैं, लेट्स से, अब जब हम कोई भी अकाउंट ओपन करते हैं तो बाय डिफॉल्ट वो रिलेटेड वाला टैब खोलता है।
जी।
ठीक है, एंड देन उसके बाद वो अगर हम चाहें तो हम डिटेल्स वाले पे जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये जो सेटिंग है वो यहाँ पे डिफाइंड है, यहाँ पे भी रिलेटेड खुल रहा है ना,
हाँ जी।
यहाँ पे भी रिलेटेड ही खुल रहा है। अगर देखो सारे के सारे रिलेटेड लिस्ट यहाँ दिख रहे हैं, और यहाँ पे हाँ, इधर साइड में ये है। अब जैसे कि इस पे क्लिक करो, देखो न्यूज वाला टैब है जो हमको नहीं दिख रहा वहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे है बट वहाँ नहीं दिख रहा।
हाँ जी।
अब जैसे यहाँ पे चेंज करना हो कि पहले डिटेल्स दिखे या न्यूज दिखे, तो सबसे पहले चीज तो हम ये मतलब डिसाइड कैसे करेंगे कि हमारा रिलेटेड दिखना चाहिए या डिटेल्स दिखना चाहिए या न्यूज दिखना चाहिए।
हम्म,
ठीक है, ये डिपेंड करता है, यहाँ पे एक बटन है ऊपर टॉप राइट, एनालाइज की ये बटन दिख रही है ना,
जी। हाँ जी।
इस पे अगर क्लिक करोगे तो ये क्या करेगा, पेज की परफॉर्मेंस एनालाइज करेगा। ठीक है, पेज की परफॉर्मेंस एनालाइज करेगा। इसने कहा कि पेज परफॉर्मेंस डेस्कटॉप, तो इसने क्या किया, some related list affects page performance, जैसे कि ये रिलेटेड लिस्ट है, केसेस। ठीक है, मतलब ये कह रहा कि अगर ऐसा है तो डेफिनेटली परफॉर्मेंस इफेक्ट होगी।
जी।
ठीक है, फिर उसका उसने कहा फोन, फोन की परफॉर्मेंस क्या है, गुड है।
हम्म।
फोन में अगर ओपन करेंगे तो इसकी परफॉर्मेंस बढ़िया है, और टैबलेट में ओपन करेंगे तो मॉडरेट है, मतलब कि इम्प्रूवमेंट की जरूरत है अभी। ठीक है, और इसने क्या किया, हाई इम्पैक्ट कंपोनेंट्स में इसने दे दिया हाईलाइट पैनल्स जो ऊपर हमारा आ रहा है।
हम्म। जी।
ठीक है, इसकी वजह से एरर आ रही है, मतलब मॉडरेट है।
हम्म।
हम क्या कर सकते हैं इस पे, ये जो पूरा का पूरा वो है, यहाँ पे ऊपर किसी जो टैब है उनमें से कहीं पे भी ऊपर एक जगह क्लिक करेंगे, टैब्स में क्लिक नहीं करेंगे, ऊपर कहीं पे भी चेक कर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फिर लेफ्ट साइड में अगर देखोगे तो यहाँ टैब हमारे दिख गए, जितने भी हमारे पास यहाँ तीन टैब है, रिलेटेड, डिटेल्स, न्यूज, ये दिख गए है ना।
हम्म। हाँ जी।
और ऊपर डिफॉल्ट टैब क्या है, रिलेटेड।
हम्म।
तो यहाँ पे अगर ड्रॉप डाउन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे चेंज कर सकते हो, जैसे हमने चेंज कर दिया डिटेल्स, जैसे चेंज करेंगे डिटेल्स में आ गया वो।
हम्म।
ठीक, उसके बाद अगर फिर से एनालाइज पे क्लिक करोगे अच्छा, ये कह रहा है कि there is nothing to analyse for us, okay. Phone में गुड ही रहेगा और टैबलेट में अभी भी मॉडरेट है बिकॉज ऑफ ये हाईलाइट पैनल जो है हमारा।
जी।
ठीक है। फिर इसने कहा the following component significantly increase page load times while using a tablet, consider moving some of them to a tab और अकॉर्डियन सेक्शन और hide them in the mobile app with visibility filter. वो कह रहा है या तो दूसरी जगह डाल दो या रिमूव कर दो। ठीक है, अगर हमारे यूजर्स टैबलेट यूज करते हैं तो हमें फिर इसको देखना पड़ेगा।
जी।
हम्म, ये हो गया। बट डेस्कटॉप के लिए कह रहा है ही नहीं हमारे पास, इसका मतलब इट्स गुड,
हम्म।
मतलब डिटेल्स कर सकते हैं जब हमारे पास और कुछ हो। ठीक है, अब इसमें अगर मुझे कोई और टैब ऐड करना हो, ठीक है, जैसे कि लेट्स से कि हमें आ, कोई भी एक टैब ऐड करना है, कुछ भी हो सकता है, रिलेटेड वन टू थ्री या कुछ भी, ठीक है, क्योंकि लेट्स से हम कह सकते हैं कॉन्टैक्ट्स, ठीक है, एक हमें यहीं पे एक और टैब ऐड करना है, ठीक है, इसके अंदर एक और आइटम ऐड करना है, कहना कॉन्टैक्ट्स, जो कॉन्टैक्ट का रिलेटेड लिस्ट हमको दिखाएगा।
जी। जी।
ठीक है,
हम्म,
तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ये जो हमारा कोई भी वॉइस पे क्लिक करेंगे, ठीक है, इस पे क्लिक करेंगे एंड देन यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड टैब, ऐड टैब, तो एक और टैब आ गया हमारे पास डिटेल्स का, बाय डिफॉल्ट वो डिटेल्स ही लेता है। ठीक है,
जी।
अब हम इस पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करोगे तो ये कुछ ऐसा आएगा पॉपअप ओपन करके, और यहाँ पे पूछेगा टैब लेबल क्या रखना चाहते हो आप, और ड्रॉप डाउन दे देगा एक। तो इस पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे कई सारे अपने आप स्टैंडर्ड्स देगा वो ड्रॉप डाउन, और सबसे ऊपर जाओगे तो एक ऑप्शन आएगा कस्टम। ठीक है,
हम्म,
तो मोस्टली हम कस्टम यूज करते हैं, तो हम यहाँ पे कस्टम देंगे, फिर वो लेबल पूछेगा, तो लेट्स हम कह देते हैं कॉन्टैक्ट्स, और फिर क्लिक किया डन। तो जैसे डन पे क्लिक करोगे अब हमारे पास ये कॉन्टैक्ट आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है कि कॉन्टैक्ट में ही अब हमें कॉन्टैक्ट में ऐड करना है, हमने बोला कि हमें ऐड करना है कॉन्टैक्ट्स रिलेटेड लिस्ट, जिससे कि हमें, हम अगर उस पर क्लिक करें तो हमें सारे के सारे कॉन्टैक्ट दिखें, है ना, यही बोला ना हमने।
जी। जी। हाँ जी।
तो हम कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करेंगे टैब में, क्योंकि यहाँ पे क्लिक हो जाता है रिलेटेड पे, डिटेल्स पे, न्यूज़ पे या फिर कॉन्टैक्ट्स पे। ठीक है, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये क्या कह रहा है, ऐड कंपोनेंट्स हियर।
हम्म। जी।
ठीक, अब हमारे पास दो चीजें होती हैं, हमें ऐड क्या करना है, रिलेटेड लिस्ट जो कि कॉन्टैक्ट की है, है ना, तो कॉन्टैक्ट की जो सिर्फ और सिर्फ कॉन्टैक्ट दिखाए यहाँ पे, ठीक,
हम्म, जी।
सिर्फ और सिर्फ कॉन्टैक्ट दिखाए। तो इसमें अगर आओ यहाँ पे सर्च करो, ये जो लेफ्ट हैंड साइड है यहाँ पे ये दिखाता है कि आप रिकॉर्ड पेज के अंदर क्या-क्या डाल सकते हैं।
हम्म,
ठीक है, ये सारा कुछ आप इस रिकॉर्ड पेज के अंदर डाल सकते हैं उठा के।
हम्म, जी।
ठीक है, सारा कुछ जिसमें जो भी इसमें दिया हुआ है। ठीक।
हम्म हम्म,
तो अगर हम बात करें, यहाँ पे हमें कॉन्टैक्ट का रिलेटेड लिस्ट डालना है, तो हम उस पर क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और इस पर सर्च करेंगे रिलेटेड। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास पाँच चीजें आ गई।
जी।
एक आ गया डायनेमिक रिलेटेड लिस्ट सिंगल, एक आ गया रिलेटेड लिस्ट सिंगल, एक आ गया रिलेटेड लिस्ट क्विक लिंक्स, एक आ गया रिलेटेड लिस्ट, एक आ गया रिलेटेड रिकॉर्ड।
हम्म,
ठीक है,
जी।
तो जो ये रिलेटेड लिस्ट होता है जिसमें लास्ट में एस लगा हुआ है, अगर हम इसको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करें तो ये सारी के सारी रिलेटेड लिस्ट दे रहा है। देखो जितने भी पेज लेआउट में। हाँ एक चीज और, यहाँ पे ये वही रिलेटेड लिस्ट दिखाएगा जो पेज लेआउट में एडेड होगी।
जी।
यहाँ पे ये वही लिस्ट दिखाएगा जो पेज लेआउट में एडेड होगी। ठीक है, बट अब ये यहाँ पे सारी दिखा रहा है।
ओके।
अगर हम पेज लेआउट से हटा दें तो फिर ये इस रिलेटेड टैब वाले से हटा देगा, क्योंकि दोनों जगह सेम कंपोनेंट है।
हम्म हम्म।
इस पे क्लिक करोगे, अगर इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे राइट साइड में दिखा देगा।
जी। हम्म
ठीक है, तो ऐसा तो हम कर नहीं सकते, हमें यहाँ पे सिर्फ कॉन्टैक्ट्स रखना है, बाकी हटाने हैं, और रिलेटेड टैब में कॉन्टैक्ट के साथ साथ बाकी चीजें भी रखनी है। ठीक है,
हम्म
तो अब इस चीज को कैसे टैकल करें हम? इस चीज को टैकल करने के लिए हमारे पास एक और कंपोनेंट है जो है रिलेटेड लिस्ट सिंगल।
हम्म
ये क्या करे, रिलेटेड लिस्ट सिंगल, मतलब कि एक ही रिलेटेड लिस्ट है। इसमें अगर ड्रॉप डाउन करेंगे तो यहाँ पे आएगा। अब इधर देखो राइट साइड में, उधर मत देखो, इधर राइट साइड में देखो, इसमें क्या कह रहा है, related list single, parent record कौन होगा, मतलब किस रिकॉर्ड का रिलेटेड रिकॉर्ड है ये, हम कहेंगे यूज दिस अकाउंट, हमेशा यही रहेगा।
हम्म
ठीक है, उसके बाद रिलेटेड लिस्ट, कौन सी रिलेटेड लिस्ट क्या दिखानी है हमें, वो है कॉन्टैक्ट।
हम्म,
तो हम यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे हमें सारे के सारे कॉन्टैक्ट, सॉरी अकाउंट के जो चाइल्ड होंगे उन सबका यहाँ पे ड्रॉप डाउन आ जाएगा। ठीक है, और हमें लेना है कॉन्टैक्ट्स, तो हम कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करेंगे।
जी। हम्म
तो अब हमें दो कॉन्टैक्ट्स दिख गए।
हम्म, जी।
ठीक है, अब रिलेटेड लिस्ट टाइप में अगर देखो तो यहाँ पे आता है बेसिक, एक डिफॉल्ट होता है, एक बेसिक होता है, एक इनहेंस्ड होता है, एक टाइल होता है।
हम्म
तो अगर सबको चेंज करके देखो, जैसे बेसिक पे जाओ तो ये ऐसा कुछ आ गया।
हम्म
ठीक है, ऐसे आ गया। और इनहेंस लिस्ट में जाओ तो ये कुछ ऐसे आ गया जिसमें और भी चीजें आ गई।
हम्म,
ठीक है, और उसके बाद टाइल में जाओ तो वो टाइल व्यू में जो डिफॉल्ट था वही दिखाने लगा।
जी।
और तो हम मतलब अपने अपने डिपेंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। इनहेंस लिस्ट इज समथिंग अ, हम उसको एक बात कर लेते हैं। जब इनहेंस लिस्ट सेलेक्ट करते हो ड्रॉप डाउन से फॉर रिलेटेड लिस्ट टाइप, तो यहाँ पे ऑप्शन पूछता है कि यहाँ पे कितने रिकॉर्ड्स दिखाने हैं, दस दिखाने, बीस दिखाने, पंद्रह दिखाने हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन दिखा सकते हैं हम। ठीक है, जैसे यहाँ पे हमने दस डाल दिया, लेट से हम पंद्रह कर दें।
जी।
ठीक है, फिर उसके बाद एक चीज ये भी पूछता है कि show list view action bar, मतलब यहाँ पे अभी ये दिख रहा है ना एक्शंस, अगर इस पे अनचेक कर दो तो सिर्फ यही दिखेगा जो बटन्स दिख रहे थे पहले।
हम्म,
पहले दो बटन्स दिख रहे थे ना,
जी।
न्यू और ऐड टू कैंपेन्स। अगर इस चेक बॉक्स को अनचेक कर दोगे तो कुछ नहीं दिखेगा।
हम्म।
ठीक है, मतलब यहाँ से रिकॉर्ड नहीं क्रिएट कर सकते फिर।
हम्म।
और इसी में अगर नीचे देखोगे तो यहाँ पे बताता है कि कौन सा पेज लेआउट अभी हम देख रहे हैं। ये है अकाउंट पेज लेआउट प्रीव्यूड, इसके आगे प्रीव्यूड लिखा है, इसका मतलब हम इस पेज लेआउट में, इस पूरे रिकॉर्ड पेज पे अभी हम बात कर रहे हैं पेज लेआउट अकाउंट लेआउट की।
जी।
ठीक है, और ये पेज लेआउट चेंज किसके बेस पे होता है, रिकॉर्ड टाइप के बेस पे।
हम्म, Record type, record type. हम्म।
तो अगर हमारे ऑब्जेक्ट पे रिकॉर्ड टाइप होगा और हम किसी एक रिकॉर्ड जो है क्या कहते हैं, फिर कोई एक रिकॉर्ड एडिट कर रहे हैं रिकॉर्ड पेज, तो वो उसी हिसाब से पेज लेआउट ले लेगा। ठीक है, और यही था एक तरीका कि अगर हमें पता करना हो कि हम हमारा कौन सा पेज लेआउट प्रीव्यू है तो हम ऐसे पता कर सकते हैं।
जी। हम्म, जी।
ठीक, ये हमारा हो गया एक, हमने एक नया टैब ऐड कर दिया।
हम्म,
ठीक है, डायनेमिक रिलेटेड लिस्ट क्या होती है इसके बारे में बाद में बात करेंगे। ठीक है, रिलेटेड लिस्ट क्विक लिंक्स की बात कर लेते हैं। तो अगर हम चले यहाँ पे क्लासिक में फिर से स्विच कर लेते हैं थोड़ी देर के लिए। अगर हम क्लासिक में जाके कोई भी अकाउंट खोलें तो यहाँ पे ये ऊपर लिंक्स हैं, दिख रहे हैं ना यहाँ पे लिंक्स।
हाँ जी।
अगर मैं इस पे क्लिक करूँ तो मैं उस लिंक पे लिस्ट पे चला जाता हूँ।
जी।
ठीक है, यहाँ पे आ गया मैं।
हम्म।
वैसे ही अगर ऐसा कुछ लिंक्स हमें लाइट यहाँ पे चाहिए Salesforce रिकॉर्ड पेज पे, तो हमारे पास एक ऑप्शन होता है रिलेटेड लिस्ट क्विक लिंक्स का।
हम्म। जी।
तो इसको हम यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप अगर करेंगे तो जो रिलेटेड लिस्ट हमारे पास होंगे उनका लिंक्स यहाँ पे अपने आप दिखने लगेगा। ठीक है, तो इससे हमें रिलेटेड टैब वगैरह में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हमें पता चल जाएगा कि कौन-कौन सा रिलेटेड लिस्ट हमारे पास है
हम्म, जी।
और जिस पे भी जाना होगा उस पे हम क्लिक करके वहाँ चले जाएँगे आराम से।
हम्म।
ठीक है,
जी।
उसके बाद एक और आता है रिलेटेड रिकॉर्ड्स का। ठीक है, रिलेटेड रिकॉर्ड्स का तो ये होता क्या है इसको एक बार यहाँ पे दिखा देते हैं।
हम्म,
रिलेटेड रिकॉर्ड्स बेसिकली अगर आपका कोई पेरेंट रिकॉर्ड है और उसकी कुछ फील्ड्स आपको दिखानी है तो आप रिलेटेड रिकॉर्ड्स का यूज करके दिखा सकते हो।
हम्म।
ठीक है, फॉर एग्जांपल अकाउंट का पेरेंट अकाउंट होता है, अगर हम डिटेल पे जाएँ तो अकाउंट का पेरेंट अकाउंट होता है और उसकी फील्ड होती है parent, I think parent account ऐसा इसमें नहीं देखा ये है।
पेरेंट अकाउंट।
ठीक है, पेरेंट अकाउंट होती है।
जी।
तो अगर चाहो कि पेरेंट अकाउंट की कुछ इन्फॉर्मेशन दिखानी हो तो एक रिलेटेड रिकॉर्ड करके होता है, फॉर्मूला फील्ड की जरूरत नहीं है, रिलेटेड रिकॉर्ड यूज करके यहाँ पे दिखा सकते हो।
जी।
ठीक है, अभी ये इनवैलिड कंपोनेंट दिखा रहा है क्योंकि रिलेटेड रिकॉर्ड इज इनवैलिड कह रहा है। ठीक है,
हम्म।
बट अभी हम इस पे क्लिक करें तो ये पूछ रहा है हेडर लेबल जो भी है। ठीक है, अब इसने पूछा लुकअप रिकॉर्ड, लुकअप रिकॉर्ड कौन सा रिकॉर्ड आपको दिखाना है, आपका पेरेंट रिकॉर्ड कौन सा है।
हम्म।
ठीक है, तो एडिट लुकअप फील्ड पे क्लिक करके आप यहाँ पे कर सकते हो, जैसे यूज दिस अकाउंट आ गया या फिर पेरेंट अकाउंट आ गया, तो आप पेरेंट अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हो। और सेकंड लुकअप में यूज दिस अकाउंट या जो भी यूज करना है। ठीक है, तो इसने कहा choose the lookup field to show the related record component, for example you can let agent lookup a party on the call, जो भी है। First lookup parent account, second lookup use this account, जो भी है डन किया। ठीक, तो यहाँ पे आ गया पेरेंट अकाउंट। जो सेकंड लुकअप था वो एक्चुअली में इस रिकॉर्ड के लिए था। ठीक,
जी।
एक जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है रिलेटेड रिकॉर्ड को यूज करने के लिए वो होता है कि अपडेट एक्शन देना जरूरी होता है, अपडेट और न्यू एक्शन। ठीक है, और अभी हमने इस पे काम नहीं किया है अपडेट और न्यू एक्शन पे।
हम्म,
ठीक है,
जी।
तो अभी हम उस पे जाते नहीं हैं, अभी रिलेटेड रिकॉर्ड को बाद में देखेंगे जब हम एक्शंस पे बात करेंगे। ठीक है, अभी इतना क्लियर है।
जी। हाँ जी।
अगर हम देखें तो हमारे पास और भी बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पे, मतलब कि अकॉर्डियंस, अकॉर्डियंस लगा सकते हैं ऐसे। अकॉर्डियन मतलब ये एक वो होता है कोलैप्सिबल कंपोनेंट, देख रहे हो यहाँ पे लगा सकते हैं ऐसे, अकॉर्डियन ये होता है।
हम्म।
ठीक है, इसके अंदर हमने डाल दिया कुछ, जैसे रिलेटेड के अंदर रिलेटेड डाल दिया, डिटेल्स के अंदर डिटेल्स डाल दिया, तो एक ही पेज में सारा कुछ आ जाएगा।
तो, हम्म।
ठीक है, एक्शन लॉन्चर पता नहीं है क्या, एक बार देख लेते हैं। अच्छा, ये कुछ तो एक्शन वगैरह के लिए है। ठीक है, पता नहीं मैंने कभी यूज नहीं किया इसको, बट ठीक है। एक्शंस एंड रिकमेंडेशंस एक चीज होती है, उस पर बाद में बात करें। एक्टिविटीज, ये जो आपकी एक्टिविटीज है, ये अभी एक मिनट, इसको यहाँ अगर लगा दें तो ये जो आपकी एक्टिविटीज, ये ये जो है ये एक्टिविटीज ही है।
हम्म। हम्म।
ये जो यहाँ पे दिख रहा है ये एक्टिविटीज कंपोनेंट होता है, और इस पे ये जो एक्शंस दिख रहे हैं ये पेज लेआउट से कंट्रोल होते हैं।
जी।
ओके। हम्म
ठीक है, अगर इस पे टैब पे क्लिक करोगे तो यूज टैब एक्टिविटीज आ गया। ठीक है, अभी फिलहाल ऐसे आइकॉन से आता है, रिसेंट चेंज आया लास्ट रिलीज में, बट पहले कुछ ऐसा दिखता था।
हम्म हम्म,
ठीक है, तो ये जो अगेन ये new task, log call, new event, email, ये सब जो है पेज लेआउट से कंट्रोल होते हैं। ठीक है, अगर वहां पे एडेड हो गए ये बटन्स तभी यहाँ पे दिखेंगे। ठीक, और यहाँ पे भी ये टैब ही है, यहाँ पे ये टैब ही है, इसमें इधर एक होता है टैब, टैब हो गया, इसको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करो।
ओके। हम्म
अब जैसे कि अब इसको हम रीनेम कर सकते हैं ना, लेट से मैं इसको कह दूं एक्टिविटी, ये रहा एक्टिविटी।
हम्म,
ठीक है, इसको डन किया एंड देन इसके अंदर इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें, तो ये जो नीचे है वो भी टैब ही है एक्चुअली में।
ओके। हम्म हम्म,
ठीक है, और चैटर के अंदर, चैटर के अंदर यहाँ पे ये जो कंपोनेंट दिख रहा है ये फीड कंपोनेंट चैटर है। ठीक है, चैटर कंपोनेंट है। तो यहाँ पे अगर जाओ तो यहाँ पे चैटर सर्च करो तो यहाँ पे चैटर आ जाएगा। देखो सेम ही है ना।
हाँ जी।
एक चैटर फीड होता है, अगर इसको ड्रॉप डाउन करो तो सिर्फ फीड दिखाएगा। अभी इसमें ना पोस्ट पोल एंड ऑल का आ रहा है, इसमें सिर्फ फीड फीड दिखेगा, मतलब जो भी यहाँ पे बातचीत हो रही होगी सिर्फ वही दिखेगा, आप अपडेट नहीं कर सकते, कुछ डाल नहीं सकते अपनी तरफ से। वो होता है चैटर फीड। अब चैटर और चैटर फीड में डिफरेंस देखो।
ओके।
चैटर में क्या होता है कि तुम चैट भी कर सकते हो किसी से, अगर तुम्हें यहाँ पे कुछ डालना हो, क्वेश्चन पूछना हो, पोल करना हो, या फिर नॉर्मल पोस्ट डालनी हो तो वो कर सकते हो।
हम्म, जी।
लेकिन चैटर फीड में आप वो नहीं कर सकते, आपको सिर्फ ये दिखेगा कि दूसरे क्या बात कर रहे हैं। आप एक तरह से एक्सपेक्टेटर बन जाते हो उसमें।
हम्म, ओके। हम्म
ठीक है, तो ये होता है, या इतना ज्यादा कोई पूछता नहीं है बट पता होना चाहिए हमें।
हम्म,
चैटर पब्लिशर होता है एक, चैटर पब्लिशर में सिर्फ बटन बटन है।
ओके।
मतलब देखो चैटर में सब कुछ है, बटन भी है, फीड भी है। ठीक है, चैटर पब्लिशर में सिर्फ बटन बटन है और फीड में सिर्फ फीड फीड है।
हम्म,
ठीक है, तो इन सबको मिला के एक नया कंपोनेंट बना चैटर, जो कि हम यूज करते हैं। ठीक, तो टैब कहीं पे भी लगा सकते हो, जैसे हमने इधर लगा दिया टैब, तुम चाहो तो टैब, जैसे कि एक और टैब है, तुम चाहो तो ये टैब ऊपर यहाँ कहीं लगा दो,
ओके। हम्म, ओके। हम्म
कहीं भी लगा सकते हो, कोई किस कुछ नहीं बोलेगा कोई,
हम्म
बिजनेस के अलावा। बिजनेस तो बोलेगा, उसको जैसे चाहिए वैसा ही मांगेगा वो।
हम्म। और भैया अगर इस टैब के अंदर ऐड करना हो तो जो राइट साइड में ऐड टैब करके है वहां से हो जाएगा ना?
ठीक है, हाँ इधर जब टैब के अंदर ऐड करना होगा तो सबसे पहले जो पेरेंट उसका है उसको सेलेक्ट करोगे, यहाँ पे यहाँ कहीं क्लिक करोगे, जो टैब है उसके अगल बगल सामने इधर कहीं क्लिक करोगे।
हाँ। हम्म, हम्म, फिर
अब इसमें जो ऐड करना हो ऐड टैब करते जाओ, जितने भी करते जाओगे वहां पे दिखते जाएंगे, होते जाएंगे ऐसे करके, और फिर अपना इनको चेंज करते जाओ।
उतने हम्म, हम्म, जी ठीक।
ठीक है, ये होता है।
हम्म,
और क्या क्या हमारे पास कंपोनेंट्स हैं, ये एनालिटिक्स वगैरह के हैं, डेटा डॉट कॉम है, डायनेमिक रिलेटेड लिस्ट बाद में बात करेंगे, आइंस्टाइन नेक्स्ट बेस्ट एक्शन से हमें कोई मतलब नहीं है। ये दो चीज़ें हैं, एक फ्लो है और फ्लो ऑर्केस्ट्रेशन वर्क गाइड, ये दोनों Salesforce फ्लो के रिलेटेड है। तो अगर कोई फ्लो डालना हो यहाँ पे
हम्म।
तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो रिलेटेड डिटेल पेज पे। जैसे कि हमारे पास स्टैंडर्ड एक फ्लो आता है, बुकिंग अपॉइंटमेंट फ्रॉम इनविटेशन, ऐसे करके कई सारे हैं, जैसे क्रिएट अ केस। अब यहाँ पे फ्लो प्रीव्यू नहीं कर सकते, ठीक है, ऐड करने के बाद जब सेव होगा तभी प्रीव्यू होगा, ठीक है, ये होता है। उसके बाद पाथ, हाँ पाथ हमने इस पे देखा था ना, जब हम एल डब्ल्यू वो लीड और अपॉर्चुनिटी की बात कर रहे थे तो हमने पाथ देखा था। ये जो ऊपर एक्चुअली में था, एक मिनट दिखा देते हैं, वो ऊपर जो एक्चुअली में लीड के अंदर दिख रहा था स्टेटस वगैरह, ये ये जो है ये पाथ है, ठीक है, ये एक्चुअल में एक पाथ है, ठीक है।
लीड स्टेटस। हाँ जी। हम्म। जी।
तो आप अपने ऑब्जेक्ट के लिए, कस्टम ऑब्जेक्ट्स के लिए, स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट्स के लिए पाथ भी बना सकते हो, एंड देन आप उसको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। इसके इस Salesforce ऑब्जेक्ट में कोई पाथ है ही नहीं इस अकाउंट में, ठीक है।
हम्म। जी।
पाथ क्या होता है ये हम बाद में देखेंगे, तो अभी इसकी बात नहीं करते यहाँ पे। पोटेंशियल डुप्लीकेट, डुप्लीकेट रूल्स के लिए होता है, और ये सब क्विप एंड ऑल, ये क्विप से रिलेटेड है। और रिसेंट आइटम्स अगर आके देखोगे तो यहाँ बताएगा कि कौन कौन से रिसेंट आइटम्स आपने विजिट करें, ठीक है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स भी सिलेक्ट कर सकते हो कि कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स आप देखना चाहते हो, जैसे कि अकाउंट के साथ साथ हम अगर यहाँ पे केस की बात करें या फिर हम यहाँ पे लीड की बात करें, कॉन्टैक्ट की बात करें, तो यहाँ पे वो हर एक ऑब्जेक्ट का रिसेंट आइटम दिखाने लगेगा। जैसे स्टैंडर्ड रिसेंट आइटम्स इसने तीन दिखाया, जिसमें दो अकाउंट एक केस। अगर हम यहाँ पे दस कर दें तो शायद वो account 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 contact case वो सब दिखाने लगा।
हम्म।
तो जो रिसेंटली यूजर विजिट करता है वो रिसेंट आइटम्स के अंदर आता है, ठीक है।
जी।
और भी इसमें बहुत कुछ है, रिच टेक्स्ट है, इसको डाल सकते हो जिसमें लोग कुछ लिख सकते हैं। ये देखो रिच टेक्स्ट ऐसे दिखता है, यहाँ पे कुछ भी लिख दो, ए बी सी डी ई बला बला, ऐसे कुछ लिख दो यहाँ दिखेगा, ठीक है, ये होता है।
हम्म। जी भैया।
और और भी सही सारी चीजें हैं, तो बेटर है कि एक बार ये सारे कंपोनेंट्स देखो, ये इम्पोर्टेंट है सर्टिफिकेशन पर्पज से। अगर करना चाहते हो तो हो सकता है इसमें से पूछा जाए कि इसमें से कौन सा कंपोनेंट हम रिलेट लाइटनिंग ऐप बिल्डर पेज में यूज कर सकते हैं।
जी।
अभी अभी हम सिर्फ उसकी बात कर रहे हैं रिकॉर्ड की, ठीक है।
हम्म। जी।
लेट से कि अब तुम्हारा पेज तुमने बनाया और तुम्हारा सब कुछ हो गया सही एकदम, ठीक है। अब जो है वो आता है ब- इसको सेव करने की बारी। तो यहाँ पे बटन सेव का आ रहा है, ठीक है। जब इसको सेव करोगे तो जब पहली बार अगर कोई लाइटनिंग ऐप बिल्डर पेज को एडिट करोगे या अपना खुद का बनाओगे तो ऐसा कुछ एक्टिवेट का बटन आएगा
हम्म।
कि क्या आप एक्टिवेट करना चाहते हैं।
जी।
ठीक है, तो हमें डेफिनेटली एक्टिवेट तो करना ही पड़ेगा, तो हम एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे। तो अब यहाँ पे जो ऑप्शन आएगा, जो भी आएगा, इसको बहुत ही ध्यान से देखना है। ठीक है, हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शन है, ऑर्ग डिफॉल्ट, ऐप डिफॉल्ट, उसके बाद app record type and profile.
हम्म। Profile जी।
ठीक है, ये तीन चीजें, org default, app default, app record type and profile. ठीक, जो ऑर्ग डिफॉल्ट होता है वो बा- अ, सबसे ऊपर होता है। उसके बाद ऐप डिफॉल्ट के अंदर कोई पेज है तो ऑर्ग डिफॉल्ट को ओवरराइड करेगा, और अगर रिकॉर्ड टाइप प्रोफाइल के बेस पे है तो वो ऐप डिफॉल्ट को ओवरराइड करेगा। मतलब रिस्ट्रिक्शंस ऐसे आती है ऊपर से नीचे।
जी।
ठीक है, वो कैसे काम करती है वो अभी हम देखते हैं तुरंत। अब अगर हम बात करें ऑर्ग डिफॉल्ट का, ऑर्ग डिफॉल्ट का मतलब है अगर मैंने इस पेज को org assign as org default कर दिया,
हम्म।
असाइन एज ऑर्ग डिफॉल्ट कर दिया तो इसका मतलब ये होगा कि इस पूरे ऑर्ग में जब भी कोई अकाउंट डिटेल पेज खोलेगा उसको ऐसा ही दिखेगा। कोई भी यूजर जिसको अकाउंट का एक्सेस है और अगर उसने अकाउंट डिटेल पेज खोला खोला तो इस इस पर्टिकुलर रिकॉर्ड पेज पे जो जो कंपोनेंट है वो उसको ऐसे ही दिखेंगे।
जी।
ठीक है, कैसे वो एक बार देख लेते हैं। इसको असाइन एज ऑर्ग डिफॉल्ट करते हैं। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि ये जो आपका कंपोनेंट है ये या तो डेस्कटॉप के लिए अवेलेबल है या फोन के लिए या दोनों के लिए, तो हम कहते हैं डेस्कटॉप के लिए। ठीक,
जी।
नेक्स्ट किया एंड देन ये रहा हमारा रिकॉर्ड डिटेल पेज, रिव्यू करके सेव कर दिया। ये हो गया सेव।
हम्म।
ठीक है, ये ऑर्ग डिफॉल्ट सेव हो गया। ठीक है, इसको अभी यहीं रहते हैं, हम यहाँ वापस आते हैं, एक कोई अकाउंट खोलते हैं। कोई भी अगर एक अकाउंट खोल लेंगे, अभी वो वही पुराना आ रहा है क्योंकि हमें रिफ्रेश करना पड़ेगा पेज को। और अब हमारा नए चेंजेस आएंगे यहाँ पे। रिलेटेड लिस्ट क्विक लिंक्स आ गया, फ्लो जो हमने ऐड किया था वो आ गया। ठीक है, उसके बाद कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कॉन्टैक्ट्स दिखेंगे, रिलेटेड में जाओगे तो आपको रिलेटेड दिख रहा है।
हम्म। हाँ जी।
ये है, ये दिख रहा है मुझे panther schools एप्लीकेशंस के अंदर।
जी।
ठीक है, अब मैं एप्लीकेशन चेंज करता हूँ और जाता हूँ सेल्स पे, सेल्स एप्लीकेशन।
हम्म।
ठीक है, अब यहाँ पे अगर मैंने कोई अकाउंट खोला, मैं यूनाइटेड ये एक्सप्रेस लॉजिस्टिक को खोल लेते हैं।
सेम तरह का लेआउट दिख रहा है मुझे, रिलेटेड लिस्ट क्विक लिंक्स दिख रहा है, बाय डिफॉल्ट डिटेल्स सेलेक्टेड है, कॉन्टैक्ट्स में वही मुझे कॉन्टैक्ट्स दिख रहा है, रिलेटेड में मुझे वही रिलेटेड दिख रहा। ठीक है,
जी।
अब हम एक दूसरे यूजर से भी लॉगिन करते हैं, एक दूसरे यूजर से भी लॉगिन करते हैं, जो यूजर है हमारे हार्वे खुन। ठीक है, उनसे लॉगिन करते हैं। अकाउंट का एक्सेस है उनको आई बिलीव, नहीं होगा तो दे देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे लॉगिन करते हैं हार्वे खुन से, क्योंकि ये दिखाना है कि हार्वे खुन को सिर्फ और सिर्फ आई थिंक से panther schools एप्लीकेशन का एक्सेस है। ठीक है, वेरिफिकेशन कोड अभी हम ये देख रहे हैं। अब यहाँ पे अगर हम सर्च करें अकाउंट तो डेफिनेटली अकाउंट का एक्सेस नहीं है। अच्छा, ए डबल सी अकाउंट का एक्सेस नहीं है हार्वे खुन को। ठीक है, दे देते हैं एक्सेस। तो चलते हैं प्रोफाइल पे। ठीक है, एडिट किया, एडिट किया। सबसे पहले अकाउंट टैब को, अकाउंट्स टैब को टैब ऑन, डिफॉल्ट ऑन करेंगे और फिर नीचे अकाउंट ऑब्जेक्ट पे रीड का एक्सेस दे रखा है, व्यू ऑल का देंगे हम। व्यू ऑल से पता है क्या होगा?
हाँ जी।
क्या?
सारे रिकॉर्ड विजिबल होंगे फिर।
हम्म, ठीक है। अब हम यहाँ पे फिर से अकाउंट्स को सर्च करेंगे हार्वे खुन को, जब हमने परमिशन दे दी है उसके बाद अकाउंट्स, तो यहाँ पे हमको एक रिकॉर्ड दिख गया। ठीक है, और इसको अगर ओपन करेंगे तो कुछ तो प्रॉब्लम है इस प्रोफाइल पे, आ, कोई ना कोई परमिशन मिसिंग है, इसलिए हमें डिटेल नहीं दिख रहा है। रिलेटेड में जाएंगे तो हमें रिलेटेड नहीं दिख रहा है क्योंकि कॉन्टैक्ट की परमिशन नहीं है। बट ओवरऑल अगर देखा जाए तो एक्चुअल में रिलेटेड लिस्ट क्विक सिंगल यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, रिलेटेड लिस्ट क्विक सिंगल आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे डिटेल टैब आ रहा है और यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स आ रहा है। ठीक है, एक बार ही देख लेते हैं कि क्या इसको उसका एक्सेस है क्या, हम्म, अकाउंट्स की फील्ड्स का।
जी।
अगर नहीं होगा तो दे देंगे। ठीक है, अच्छा कुछ फील्ड्स मिसिंग हैं जिनका एक्सेस नहीं है, तो अच्छा लगता है हमारा एक्सटेंशन चला गया। ठीक है, कोई बात नहीं, मैनुअली दे देते हैं। हो सकता है कुछ फील्ड परमिशंस की वजह से उसको एरर आ रही हो। ठीक है, क्योंकि कई सारी आ, वो वो वहां पे कुछ दिख इसलिए नहीं रहा, रिकॉर्ड तो उसको दिख रहा है बट फील्ड्स नहीं दिख रहे ना, ना फील्ड्स दिख रहा है ना रिलेटेड लिस्ट दिख रहा है। रिलेटेड लिस्ट तो फिर भी क्योंकि वो कॉन्टैक्ट नहीं है इसलिए नहीं दिख रहा, कॉन्टैक्ट का एक्सेस नहीं है। तो अभी हमने उसको फील्ड का एक्सेस दे दिया है और अब देखते हैं शायद उसको फील्ड का एक्सेस है तो दिख जाए।
जी।
फील्ड्स अभी भी नहीं दिख रहे हैं। अब यहाँ पे हाईलाइट पैनल पे आ गया। ठीक है, हाईलाइट पैनल पे फील्ड दिख रहा, पहले नहीं दिख रहा था।
जी।
ठीक है, रिलेटेड में तो डेफिनेटली कुछ नहीं दिखेगा, कॉन्टैक्ट्स में भी नहीं दिखेगा, तो अभी तो कुछ तो है जो इसकी वजह से नहीं दिख रहा, बट अगर ओवरऑल यूआई देखो तो यूआई उसको दिख रहा है,
जी। हम्म,
जैसा हमने वहां पे बनाया था कि रिलेटेड लिस्ट क्विक सिंगल दिखेगा, रिलेटेड ये सब यहाँ पे दिख रहा है।
जी।
ठीक है, ये उसको दिख रहा है।
हाँ।
अब अगर हम अकाउंट की बात करें, अकाउंट पे ही बात करें, इसको वापस सेव करके वापस बैक पे चले जाते हैं, ये हो गया। ठीक है, अब हम बात करते हैं, लेट से कि हम panther schools एप्लीकेशन पे वापस चलते हैं, panther schools पे। अब यहाँ पे हम हैं, ठीक है।
जी।
अब हमें क्या करना है, हमें एक और नया पेज बनाना है अकाउंट का, जो सिर्फ और सिर्फ panther schools एप्लीकेशन के लिए होगा।
हम्म,
मतलब और कोई एप्लीकेशन में आप अकाउंट खोलो हमें कोई मतलब नहीं, बट अगर आप panther schools एप्लीकेशन में हो, आपने panther schools एप्लीकेशन ओपन कर रखा है, उसके बाद आप अगर अकाउंट ओपन कर रहे हो तो आपको क्या-क्या दिखेगा उस, उस पे हम बात करते हैं।
हम्म,
ठीक है, उस पे हम बात करते हैं।
जी। हम्म,
उसके लिए हमें एक नया पेज बनाना पड़ेगा।
जी।
ठीक है, तो कैसे बनेगा? अब इसके लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, दो ऑप्शंस हैं। या तो हम सेटअप में जाएं और यहाँ पे सर्च करें app builder, app builder search करें और यहाँ पे यूजर इंटरफेस के अंदर आ जाएगा lightning app builder, lightning app builder, और इस पे हम क्लिक करें।
जी।
जब हम इस पे क्लिक करेंगे तो ये देखो एक आ गया, क्योंकि हमने इसको एडिट कर दिया था तो अब वो आ गया। जैसे ही एडिट कर दोगे किसी भी लाइटनिंग ऐप बिल्डर को, वो यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा।
जी।
ठीक है, अगर एडिट नहीं करोगे तो बाय डिफॉल्ट Salesforce अवेलेबल यहाँ पे नहीं दिखाएगा।
हम्म,
ठीक, ये लाइटनिंग ऐप बिल्डर पे न्यू पे क्लिक करोगे, जब न्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आएंगे कि कौन सा पेज आपको बनाना है, ऐप पेज बनाना, होम पेज बनाना, रिकॉर्ड पेज, एम्बेडेड सर्विसेज या फिर वॉइस एक्सटेंशन। ठीक है, आप पहले ये तीन ही थे बट ये अभी दो नए आए हैं। ठीक, हमें क्या करना है, हमें रिकॉर्ड पेज बनाना है क्योंकि हम रिकॉर्ड पेज पे काम कर रहे हैं। ठीक है, अब जैसे ही इधर लेफ्ट साइड सेलेक्ट करोगे, राइट साइड वो आपको दिखाने लगेगा कि किस चीज की बात कर रहे हो आप। ठीक है, जैसे अगर मैं होम पेज सेलेक्ट करूं तो ये होम पेज दिखा रहा है मुझे। ठीक है, अगर मैं ऐप पेज सेलेक्ट करूं तो ये ऐप पेज दिखा रहा है मुझे। और इसी तरह अगर मैं रिकॉर्ड पेज सेलेक्ट करूं तो रिकॉर्ड पेज दिखा रहा है मुझे। ठीक,
जी।
तो ये है, हमें चाहिए रिकॉर्ड पेज, उसको सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे और नाम दे देंगे लेट्स से कि अकाउंट रिकॉर्ड पेज, और यहाँ पे डाल देते हैं panther schools. ठीक है, panther schools ऐप, क्योंकि हमें डि-, हम डिफाइन कर रहे हैं किस ऐप के लिए चाहिए।
जी। हम्म,
ठीक,
जी।
अब ये पूछ रहा है कि ऑब्जेक्ट, किस ऑब्जेक्ट के लिए आप रिकॉर्ड टाइप बनाना चाह रहे हो, तो हम बोलेंगे अकाउंट।
हम्म,
हम यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, वैसे हमारा तो ऊपर ही आ गया था, बट हम यहाँ पे सर्च कर सकते हैं account and then next, select करने के बाद नेक्स्ट।
जी।
अब यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आप किस तरह का लेआउट चाहते हो। देखो यहाँ पे जो हमने पहले सेलेक्ट किया उसने कहा group header and one region, अगर देखो तो ये ऐसे दिखेंगे हर डिवाइस पे। दूसरा सेलेक्ट करो लेफ्ट हेडर, तो ये कुछ ऐसे दिखेगा। Header and one region select करो तो ऐसा, header and right side bar तो ऐसा, ठीक है, हेडर एंड थ्री रीजन्स तो कुछ ऐसा।
हम्म, हम्म,
डिपेंडिंग अपॉन जो बिजनेस की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप यहाँ पे लेआउट चूज करते हो, ठीक है।
जी। हम्म,
जो डिफॉल्ट होता है वो होता है ये, जो डिफॉल्ट हम यहाँ पे देख रहे हैं वो वही है, हेडर एंड राइट साइड, एक लेफ्ट एंड राइट बार, ठीक है।
हम्म, जी। हम्म,
तो वही है, वो हेडर ऊपर हो गया, ये हो गया लेफ्ट और ये हो गया राइट, ठीक।
जी।
हम इसे सेलेक्ट करेंगे या फिर चाहो तो क्लोन भी कर सकते हो, इधर ऑप्शन होता है किस वाले से क्लोन करना चाहते हो, ठीक है।
हम्म,
हम इस पे अपना जो है हम इसी से ले लेंगे हेडर वाला एंड क्लिक करेंगे डन।
जी।
हमारा रिकॉर्ड पेज बन गया, अभी सेव नहीं हुआ है, सिर्फ बना है।
हम्म,
अब यहाँ पे दिख रहा है हमको, देखो अब हमारे रिकॉर्ड पेज पे कुछ नहीं है,
जी।
ठीक।
हम्म,
ऊपर क्या है, ऊपर हमें चाहिए हाईलाइट पैनल, ये वाला, ये जो हमको दिख रहा है ये चाहिए हमें, ठीक।
जी। हम्म,
तो उसके लिए हमारे पास इधर होता है हाईलाइट पैनल, हाईलाइट पैनल, ठीक है, हाईलाइट्स पैनल। इसको अगर यहाँ पे डालेंगे तो हमें हाईलाइट्स पैनल दिख जाएगा, ठीक है।
हम्म, जी।
हमें हाईलाइट्स पैनल दिख गया है।
हम्म।
और ये हाईलाइट्स पैनल में जो फील्ड आता है वो हमें पता है, उससे आत-, अ, हमारा, अ,
होम पैक।
कॉम्पैक्ट लेआउट से आता है, यस, ठीक है, कॉम्पैक्ट लेआउट से आता है।
हाँ जी।
अब उसके बाद आता है कि आपको कितना बटन यहाँ पे दिखाना है, तीन, पाँच, सात, जो भी है, छह, तो यहाँ पे वो सारा बटन दिखाने लगेगा, ठीक है।
जी।
विजिबल एक्शंस बटन्स डेस्कटॉप में खाली कितना है दिखा दिया, ठीक है।
हम्म।
हाइड करना है फॉलो एंड अनफॉलो ये वाला बटन, अगर हाइड करना है तो फॉलो बटन हट गया, आ गया, ऐसे करके, ठीक है।
हम्म।
सो एज कोलैप्स्ड अगर इस पे करोगे तो कोलैप्स दिखाता है, उसकी जरूरत नहीं है हमें, ठीक है।
हम्म,
मतलब बेसिकली वो ये कह रहा है कि अगर इसको चेक कर दोगे तो फील्ड्स नहीं दिखाएगा वो, ठीक।
ओके। हाँ।
तो फिर हाईलाइट पैनल का हमें कोई मतलब नहीं है, तो हम इसको हटा देते हैं।
हम्म,
और भी बहुत सारी चीजें हैं जैसे अपग्रेड टू डायनेमिक एक्शंस, ये सब हम बाद में बात करने वाले हैं, तो इस पे ध्यान मत दो, ठीक। हमारा हाईलाइट पैनल हो गया। अब लेट से कि हमें कोई टैब नहीं चाहिए, हमें यहाँ पे इधर हमें डिटेल दिखानी है अब ऑब्जेक्ट की, हमें ऐसा कोई टैब नहीं चाहिए, हमें सिर्फ ये डिटेल वाली सेक्शन दिखाना है बस,
जी।
ठीक है।
हम्म।
तो इसके लिए होता है एक रिकॉर्ड डिटेल, रिकॉर्ड डिटेल, ठीक है।
हम्म। जी।
इसको अगर डाल दोगे तो वो रिकॉर्ड की डिटेल शो करेगा, ये देखो शो करने लगा,
जी।
ठीक है।
हम्म।
अब लेट से इधर राइट साइड में आपको चाहिए रिलेटेड लिस्ट, ठीक है, और सारे नहीं चाहिए आपको, कॉन्टैक्ट चाहिए और आपको अपॉर्चुनिटी चाहिए और आपको केस चाहिए, बस, सारे नहीं चाहिए, ठीक है।
जी। हम्म, जी। जी।
तो उसके लिए आप रिलेटेड लिस्ट सिंगल करोगे, है ना, क्योंकि अलग-अलग चाहिए।
हम्म, जी।
तो रिलेटेड लिस्ट सिंगल एक, रिलेटेड लिस्ट सिंगल दो और तीन, आपने तीन इधर ड्रैग एंड ड्रॉप किए।
हम्म,
और जो भी चाहिए, पहला आपको चाहिए था लेट्स से केसेस, आपने केसेस सेलेक्ट किया। दूसरा आपको चाहिए था कॉन्टैक्ट्स, आपने कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लिया। तीसरा आपको चाहिए अपॉर्चुनिटी, आपने अपॉर्चुनिटी सेलेक्ट कर लिया, ठीक है।
जी।
तो ये जो है क्या कहते हैं, यहाँ पे आपको रिलेटेड लिस्ट आ गया। अब चाहो तो ऊपर क्विक लिंक्स डाल दो, इधर क्विक लिंक्स डाल दो चाहो तो, ठीक है।
जी।
और चाहो तो और कुछ भी, अगर जैसे कि लेट से तुम्हें एक्टिविटीज का कुछ डालना हो तो एक्टिविटीज का इधर ऊपर डाल दो, मतलब कहीं पे भी डाल सकते हो, मन मर्जी। हमने एक्टिविटीज का ऊपर डाल दिया, ये लो। अब फीड का डालना, हम फीड का भी यहीं डाल देते हैं, चैटर का इसके नीचे डाल दिया हमने, चैटर आ गया हमारा।
हम्म,
तो मतलब हम ऐसा बना दिया हमने, ठीक है, हमें ऐसा चाहिए था, हमारी बिजनेस रिक्वायरमेंट ऐसी ही थी कुछ फालतू सी, और हमने बना दी, ठीक।
जी।
लेकिन रिक्वायरमेंट ये है कि ये पेज तभी दिखना चाहिए जब अकाउंट panther schools एप्लीकेशन में ओपन हुआ हो,
हम्म।
ठीक है।
जी।
तो अब इसको करते हैं सेव। तो सेव करेंगे तो फिर से वह एक्टिवेट मंगवाएगा, ठीक।
हम्म।
तो हम इसको एक्टिवेट करेंगे। अब इस बार हम ऑर्ग डिफॉल्ट पे ना जाके हम ऐप डिफॉल्ट में जाएंगे,
ओके। हम्म।
क्योंकि हमें, हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, एक स्पेसिफिक ऐप, एक स्पेसिफिक ऐप, उस ऐप के अंदर ही वो रिकॉर्ड दिखना चाहिए।
हम्म।
तो हम क्या करेंगे, असाइन एज ऐप डिफॉल्ट। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आपको किस ऐप का डिफॉल्ट बनाना है इसको, और हमारा है panther schools, हमने उसको सेलेक्ट किया, नेक्स्ट, डेस्कटॉप और फोन दोनों के लिए कर दिया, नेक्स्ट, एंड यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे रिव्यू असाइनमेंट, एक डेस्कटॉप के लिए एक फोन के लिए, एंड इसको सेव कर दिया,
जी। हम्म।
एंड फिर से एक बार सेव किया जस्ट टू डबल चेक, ठीक। अब ये जो हमारा लेआउट है ये panther schools के लिए बन गया, ठीक है।
जी।
हम अभी panther schools पे हैं, ठीक है, और इस अकाउंट को हम एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ रिफ्रेश करेंगे क्योंकि अकाउंट पहले से ओपनड है। चेंजेस दिख गए,
जी।
जो हमने अभी चेंज किया था वही यहाँ पे दिख रहा है, कोई कुछ अलग से नहीं दिख रहा।
हाँ जी।
ठीक है, अब हम चलते हैं वापस सेल्स एप्लीकेशन पे।
नहीं सिमिलर। हम्म।
अब हम चलते हैं वापस सेल्स एप्लीकेशन पे और यहाँ पे गए और यहाँ पे कोई एक अकाउंट ओपन किया तो यहाँ पे क्या दिख रहा है?
जी। ये तो पुराने वाला दिख रहा है भैया।
ये पुराना वाला दिख रहा है, तो पुराना वाला दिखना चाहिए था या नहीं?
क्योंकि ये तो अलग एप्लीकेशन है ना भैया, ये सेल्स है, वो panther school थी।
एग्जैक्टली, तो पुराना वाला दिखना चाहिए था ना।
हाँ जी, पुराने वाले दिखना चाहिए।
हाँ, तो यही है, ठीक है, यही है हमारा ये कि अब ये रिक्वायरमेंट होती है कि ऐप लेवल पे आपको कुछ दूसरा दिखाना है, मतलब एक स्पेसिफिक ऐप लेवल पे आपको दूसरा कंपोनेंट दिखाने हैं, दूसरा रिकॉर्ड पेज दिखाना है, और एक इस वैसे नॉर्मली आपको कुछ और दिखाना है। तो जब ऐसा होगा कि इस ऐप पे इसका यूआई कुछ ऐसा हो, बाकी जगह पे ऐसा हो, तब आप एक रिकॉर्ड पेज बनाओगे और उसको as a app default store करोगे, उसको as a app default store करोगे, असाइन करोगे, तब वो उसको ऐप डिफॉल्ट दिखेगा। यहाँ तक क्लियर है? रिकॉर्ड पेज ऑर्ग डिफॉल्ट क्या होता है और ऐप डिफॉल्ट क्या होता है? हेलो।
क्लियर है भैया, वो म्यूट था, सॉरी।
हाँ, तो जो जैसे ऑर्ग डिफॉल्ट अगर कोई भी ऐप कोई भी असाइन नहीं होगा, ठीक है, अगर कुछ भी असाइन नहीं होगा तो वो ऑर्ग डिफॉल्ट को लेगा, ठीक है।
हम्म। जी।
और अगर जो है क्या कहते हैं कुछ असाइन है तो फिर वो ऑर्ग डिफॉल्ट को ओवरराइड कर देगा।
हम्म। ठीक।
ठीक है, फिर वो ऑर्ग डिफॉल्ट को ओवरराइड कर देगा। मतलब पहले चेक करेगा कि ऐप लेवल पे है क्या, अगर है तो वही दिखा दो, ठीक है।
हम्म,
और अगर ऐप लेवल पे नहीं है तो फिर जो डिफॉल्ट वाला है वो दिखा दो।
जी।
ठीक है, वो है।
हम्म,
अब हम बात करते हैं एक अलग रिक्वायरमेंट की बात करते हैं कि हमारा जो रिकॉर्ड पेज है ना वो प्रोफाइल और रिकॉर्ड टाइप के भी हिसाब से दिखे।
जी।
अभी तक हम सिर्फ ऐप की बात कर रहे थे। ऐप में क्या है कि जो कोई भी अ, कोई भी यूजर अगर किसी भी ऐप में उसको ओपन करेगा अकाउंट को, तो अपार्ट फ्रॉम पैंथर, हाँ pantherschools में अगर ओपन करेगा तो उसको वही दिखेगा,
जी।
सेम चीज दिखेगा जो अभी हमने किया हुआ है।
हम्म, हम्म,
ठीक है। अब हम बात करते हैं कि अगर हम चाहते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट है और उस ऑब्जेक्ट के रिकॉर्ड टाइप के हिसाब से हमारा पेज लेआउट चेंज हो जाए,
हम्म।
ठीक है, ऑब्जेक्ट के रिकॉर्ड टाइप के हिसाब से हमारा पेज लेआउट चेंज हो जाए।
जी।
पेज लेआउट मतलब कि ये lightning, lightning record page change हो, इसकी इंफॉर्मेशन चेंज हो, वो हम चाहते हैं।
हम्म। जी।
ठीक है, तो हम अगर बात करें तो हमने आई थिंक, अ, अम, इस पे स्टूडेंट पे बनाया हुआ है ना, हमने स्टूडेंट पे हमने रिकॉर्ड टाइप बनाए हुए हैं।
हम्म। हम्म, इंडिया और इंटरनेशनल।
वाह, इंडिया और इंटरनेशनल अपॉर्चुनिटी में है।
हाँ वो सॉरी, वो अपॉर्चुनिटी सॉरी।
यहाँ पे है स्टूडेंट और एलुमनाई।
जी।
ठीक है, तो हम चाहते हैं कि जब वो स्टूडेंट हो तो उसको अलग इंफॉर्मेशन दिखे और जब वो एलुमनाई हो तो उसको अलग इंफॉर्मेशन दिखे। ठीक है, पेज अलग-अलग दिखना चाहिए।
जी।
अभी क्या है, अभी कोई भी स्टूडेंट होगा तो उसको यही दिखेगा। ठीक, उसको यही दिखेगा।
हम्म। हम्म,
अब हम चाहते हैं कि जब वो स्टूडेंट हो तो उसको यहाँ पे चैटर वाला भी दिखे, उसको related list, quick singles, uh, related list, uh, quick links भी दिखें। ठीक है, और रिलेटेड वाला पार्ट हम हटा देंगे, हम रिलेटेड इधर ही साइड कहीं लगा देंगे। ठीक है, मतलब उसको हम इन, इंफॉर्मेशन दिखाएँगे।
जी।
और जो एलुमनाई होगा उसको सिर्फ और सिर्फ डिटेल्स दिखाएँगे, एक्टिविटीज भी नहीं दिखाएँगे, कुछ भी नहीं दिखाएँगे, सिर्फ और सिर्फ डिटेल्स दिखाएँगे उसको।
जी।
ठीक है, ये करेंगे।
हम्म,
तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हम चल के एक कोई स्टूडेंट रिकॉर्ड पेज को एडिट कर लेते हैं। ठीक है, इसी को कर लेते हैं।
जी।
एडिट किया, एडिट, एडिट पेज। ठीक है, ये हम मान के चलते हैं ये स्टूडेंट वाला जो हम इसको एडिट कर रहे हैं स्टूडेंट वाला है।
हम्म।
ठीक है, तो स्टूडेंट वाले के लिए हमने बोला कि हम चैटर भी दिखाएँगे, तो हम इस इधर राइट साइड में ऐड कर लेंगे और ऐड करेंगे एक नया टैब और इसका नाम चेंज कर देंगे और इसको बोलेंगे इसका नाम है चैटर।
जी।
इधर चैटर भी होता है, इसमें नहीं होगा तो दे देंगे उससे, कोई नहीं।
ये रहा नीचे। <clears throat> है भी है उसमें। लास्ट।
ठीक है, तो अब चैटर में हम चैटर डाल देंगे। है, चैटर नहीं आ रहा, अच्छा चैटर नहीं आ रहा, उसका रीजन है, उसका रीजन है क्यों नहीं आ रहा है। ठीक है, अब नहीं आ रहा है और आया है तो हम बात कर लेते हैं कि आया क्यों नहीं रहा। किसी भी कस्टम ऑब्जेक्ट के लिए चैटर अगर अवेलेबल करना हो तो हमें दो चीजें करनी होती हैं। पहली चीज तो हमें फीड ट्रैकिंग इनेबल करनी होती है। तो हम जाएँगे सेटअप, सेटअप में जाएँगे फीड, और यहाँ पे आएगा एक फीड ट्रैकिंग, फीड ट्रैकिंग ये इनेबल करने करे बिना चैटर नहीं आएगा हमें, ठीक है।
जी।
और यहाँ पे हम अपना ऑब्जेक्ट सर्च कर लेंगे जो कि है स्टूडेंट, और एस यहाँ पे हमारा स्टूडेंट ऑब्जेक्ट है, ये रहा स्टूडेंट।
हम्म,
इसको करेंगे इनेबल फीड ट्रैकिंग, और लेट से कि हमें आ, जो भी हमारा फील्ड है उन सब के लिए फीड ट्रैकिंग इनेबल करना है। क्या होता है इससे हम बता देंगे अभी, इससे एक्चुअली में इन सब चीजों से होता क्या है वो हम बताएंगे, ठीक है।
जी।
एंड then इसको सेव। जब हम फीड ट्रैकिंग इनेबल कर लेंगे तब उस रिकॉर्ड पेज पे चैटर अवेलेबल होगा, तब उस रिकॉर्ड पेज पे चैटर अवेलेबल होगा। उसके लिए हमें रिफ्रेश करना पड़ेगा
जी।
क्योंकि चैटर अवेलेबल है नहीं। और अब हमारे पास यहाँ चैटर आ गया, देखो अपने आप ही आ गया वो टैब चैटर, ठीक है, अपने आप ही वो चैटर आ गया जब हमने इनेबल कर दिया तो, ठीक है, ये आ गया।
हम्म। जी। हम्म,
दूसरा हमें यहाँ पे रिलेटेड लिस्ट क्विक सिंगल भी डालना है, related list quick links, related list quick links भी डालनी है, यहाँ पे हमने डाल दिया, ठीक है।
जी।
और रिलेटेड लिस्ट क्विक लिंक्स हो गया, रिलेटेड हमें दिखाना नहीं है, दिखा, दिखा देते हैं, ठीक है, रिलेटेड लिस्ट दिखा देते हैं। और ये हो गया, एक्टिविटीज हो गई, चैटर हो गया, ठीक है, इतना बहुत है। और इसको सेव किया, ठीक, इसको हमने सेव किया। अब ये जो रिकॉर्ड पेज है ये स्टूड मतलब panther schools एप्लीकेशन के अंदर, panther schools एप्लीकेशन के अंदर स्टूडेंट रिकॉर्ड के लिए स्टूडेंट रिकॉर्ड टाइप पे ही दिखना चाहिए, है ना।
हम्म, जी। हम्म,
तो हम यहाँ पे करेंगे एक्टिवेट, यहाँ पे करेंगे एक्टिवेट। इस बारी हम ऐप डिफॉल्ट पे नहीं जाएंगे क्योंकि ऐप डिफॉल्ट पे जाएंगे तो उसको वही दिखेगा, कोई भी रिकॉर्ड टाइप हो, ठीक है।
हम्म, जी। हम्म,
हम जाएंगे app record type and profile पे, ठीक है।
हम्म,
हम इस पे चेक करेंगे और फिर असाइन करेंगे, बटन है उस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले ये पूछेगा ऐप, आप किस ऐप की बात कर रहे हो, तो हम कह रहे हैं panther schools.
हम्म, हम्म,
फिर नेक्स्ट, फिर पूछ रहा है फॉर्म फैक्टर्स, रहने दो जैसा है। अब ये पूछ रहा है रिकॉर्ड टाइप, ये जो पेज है ये किस रिकॉर्ड टाइप के लिए है, ठीक है, हम कहेंगे स्टूडेंट, ठीक है।
जी। हम्म, जी।
देन उसके बाद नेक्स्ट पे करेंगे तो ये पूछ रहा है किस प्रोफाइल के लिए है। आप चाहो तो सारी प्रोफाइल सेलेक्ट कर सकते हो और आप चाहो तो आप कुछ चुनिंदा प्रोफाइल्स को शेयर कर सकते हो, क्योंकि panther schools एप्लीकेशन और स्टूडेंट ऑब्जेक्ट हर एक प्रोफाइल को एक्सेस नहीं होगा,
हम्म, हम्म,
तो जिसको होगा हम उसको ही सिलेक्ट करेंगे। तो एक हमारी है स्टैंडर्ड प्लेटफॉर्म यूजर जो कि हमारे जोसेफिन रे के लिए है, ठीक है, और एक है हमारी panther schools टीचर, इन दो के लिए, ठीक है।
हम्म, जी। हम्म,
ये सेलेक्ट किया, नेक्स्ट। अब यहाँ पे ये हमें दिखाएगा कि panther schools का रिकॉर्ड टाइप स्टूडेंट, प्रोफाइल्स, ये फॉर्म फैक्टर्स है और ये वाला रिकॉर्ड पेज उनको दिखेगा।
हम्म,
अभी सिस्टम डिफॉल्ट है, अब नया आ गया ये, ठीक।
जी।
और अब इसको हम करेंगे save, and then this is save. तो अब क्या होगा, अब एज ए admin तो मुझे दिखेगा नहीं, मैं दिखा देता हूँ बात को भी। वापस चलते हैं, वापस चलते हैं। तो यहाँ पे एज ए admin मुझे वो चेंजेस नहीं दिखेंगे। अगर मैं इसको रिफ्रेश भी कर दूं तो एज ए admin हमें वही दिखेंगे जो डिफॉल्ट होता है।
जी।
रिलेटेड लिस्ट क्विक सिंगल नहीं दिख रहा हमको, क्विक लिंक्स नहीं दिख रहा, सॉरी, रिलेटेड लिस्ट क्विक लिंक्स नहीं दिख रहा, ठीक है।
हाँ जी। जी।
बट अगर मैं ऐसे यूजर से लॉगिन कर दूं, ऐसे यूजर से लॉगिन कर दूं जिसका प्रोफाइल जो है panther schools टीचर्स है या फिर स्टैंडर्ड प्लेटफॉर्म यूजर है, तो उसको दिखेगा, ठीक है।
हम्म।
तो इससे हमने लॉगिन कर रखा है हार्वे खून से। स्टूडेंट पे जाएंगे, लेट्स एक नया स्टूडेंट क्रिएट करेंगे जिसका रिकॉर्ड टाइप स्टूडेंट होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे लेट्स से यहाँ पे हमने दे दिया आ, कोई भी है, ठीक है, हमने दे दिया अरुण सिंह, ठीक है, कॉलेज ईमेल जो भी है वो दे दिया, करंट स्टूडेंट है, डिपार्टमेंट जो भी है सिविल, एंड then save, ठीक है। अब इसको सेव किया तो अब अच्छा ये है स्टूडेंट रिकॉर्ड टाइप, इसमें एडेड नहीं है क्या, एक minute, student record type refresh करते हैं। अभी इसको न- हाँ अच्छा, वो कैच का इशू था, अब इसको दिखने लगा वो, ठीक है।
हम्म, हम्म,
अब इसको दिखने लगा वो, एक्चुअली में प्रॉब्लम थी कैच में, कैचिंग प्रॉब्लम थी। तो यहाँ पे देखो रिलेटेड लिस्ट क्विक सिंगल्स दिख गया, रिलेटेड रिकॉर्ड्स और एक्टिविटी चैटर जो भी है वो यहाँ पे इसको दिखने लगा, ठीक है।
हम्म, हाँ जी। हम्म,
ये था स्टूडेंट रिकॉर्ड टाइप का।
जी।
अब अगर हमें नया बनाना हो एलुमनाई के लिए, एलुमनाई के लिए हम चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्ड डिटेल दिखे बस, और कुछ ना दिखे, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्ड डिटेल दिखे।
जी। हम्म,
तो उस केस में हम फिर से वही सेम चीज, हम जाएंगे अपना लाइटनिंग ऐप बिल्डर पेज पे, सेटअप पे जाके ऐप बिल्डर। अब यहाँ पे देखो तीन दिख रहे हैं ना, यहाँ पे,
जी। हम्म, हम्म,
यहाँ पे तीन दिख रहे हैं ना। अब हम यहाँ पे न्यू पे क्लिक करेंगे फिर से, ठीक है।
न्यू पे क्लिक करके अगेन रिकॉर्ड पेज, नेक्स्ट पे क्लिक किया। अब यहाँ पे दाएंगे एल्यूमनाई स्टूडेंट रिकॉर्ड पेज, ठीक है, क्योंकि एल्यूमनाई के लिए है इसलिए उसको वैसा कर दिया, alumni student record page. Object होगा स्टूडेंट हमारा, स्टूडेंट। नेक्स्ट पे क्लिक किया, सेम चीज हमें जो चाहिए वो है ये वाला header and right side bar, ठीक है, एंड डन पे क्लिक कर दिया।
जी।
हमें हाईलाइट पैनल तो चाहिए चाहिए था, तो हाईलाइट पैनल सेलेक्ट कर लिया। और हमें चाहिए एक रिकॉर्ड डिटेल पेज, एक रिकॉर्ड डिटेल बस, और कुछ नहीं चाहिए हमें, इतना ही चाहिए बस, यही चाहिए था ना।
हम्म, जी।
अब इसको हम कर देंगे सेव, एक्टिवेट करेंगे, फिर से वही ऐप रिकॉर्ड टाइप पे जाएंगे, असाइन करेंगे।
जी।
अब यहाँ पे ऐप होगा panther schools, record type select करेंगे एल्यूमनाई, प्रोफाइल हमारी वही panther schools टीचर और स्टैंडर्ड प्लेटफॉर्म यूजर, ठीक है, panther schools टीचर किधर गई, ये रही, और standard platform user, and next save. मतलब कि हमने क्या किया, ये रिकॉर्ड पेज अब प्रोफाइल और रिकॉर्ड टाइप के बेस पे कंट्रोल कर दिया, ठीक है।
जी।
अब हम यहाँ पे आए, अब हम एक नया स्टूडेंट अगर बनाएं, नया स्टूडेंट बनाएं अगर हम, एलुमनाई सेलेक्ट करें और यहाँ पे लेट से हमने दे दिया संजय गोयल, ठीक है,
जी।
ठीक, जो भी है इसमें हमने उसका कर दिया। करंट स्टूडेंट डिपार्टमेंट जो भी है मैकेनिकल, सेव किया। अब यहाँ पे देखोगे इसको रिफ्रेश करना पड़ेगा क्योंकि कैच प्रॉब्लम था, एंड टाडा, अब सिर्फ और सिर्फ उतना ही दिख रहा है जितना दिखना चाहिए उसको, ठीक है। ये करंट स्टूडेंट नहीं होना चाहिए, ये एलुमनाई है एक्चुअली में, ठीक है, तो ये है, ठीक। बट रिकॉर्ड टाइप एलुमनाई था इसलिए उसने एलुमनाई अपने हिसाब से रिकॉर्ड टाइप का वो जो व्यू होता है उसने वो चेंज कर दिया, ठीक है।
जी। हम्म,
कोई डाउट अभी तक?
नहीं।
कोई डाउट नहीं?
नहीं भैया।
तो जो लाइटनिंग हम अभी रिकॉर्ड पेज की बात कर रहे थे, अभी तक हमने ऐप पेज और होम पेज की बात नहीं कही, हम सिर्फ रिकॉर्ड पेज की बात की हमने। तो जो Lightning record page होते हैं वो हम चेंज कर सकते हैं, बहुत ही मतलब, अ, क्या बोलते हैं, डिपेंड्स ऑन हमारी रिक्वायरमेंट क्या है उसके हिसाब से हम उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है।
जी।
एक चीज और, अभी हमने दो Lightning record page बनाए, जैसे अगर हम इसी स्टूडेंट पे जाएं, स्टूडेंट पे, और जो हमारा अरुण करके है, अरुण सिंह, इसका जो रिकॉर्ड टाइप है वो एक्चुअली में, इसका जो रिकॉर्ड टाइप है वो एक्चुअली में स्टूडेंट है, है ना, और एज ए admin हम लॉगिन है इसलिए हमको ये नहीं दिख रहा, ठीक।
हम्म, जी। हम्म, जी।
अगर हम चाहें तो हम लेट्स एडिट, इसको एडिट करते हैं, इसको एडिट करते हैं, ठीक है। अगर हम चाहें तो इसमें कुछ चीजें जैसे कि अ, इस पे पहले तो ये एक्टिवेशन वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है, अ, क्यों नहीं आ रहा? इसको सेव करेंगे तो शायद आए, आए क्यों नहीं आ रहा? ये तो एक्टिवेट हो चुका है ना, कोई बात नहीं। एक्टिवेशन पे क्लिक करके ऐप वाले पे जाके यहाँ पे जो भी, अच्छा असाइंड नहीं है क्या? ऐसा तो नहीं हो सकता। Student record page, app builder student record page है तो असाइंड भी है, ठीक है, कोई बात नहीं। अभी हम इसको बात असाइन कर लेंगे जब जरूरत पड़ेगी तो फिर से, कोई बात नहीं। लेट से हमें यहाँ पे रिलेटेड लिस्ट क्विक सिंगल डालना है, सॉरी क्विक लिंक्स हमने यहाँ डालना है, ठीक है। और एक लेट से हम रिलेटेड सिंगल डाल देते हैं, एक ही है रिलेटेड लिस्ट सिंगल जो कि है, अ, स्टूडेंट सब्जेक्ट्स, ठीक है, नॉर्मल है। अब लेट से कि मुझे दो रिकॉर्ड टाइप नहीं बना, मुझे दो पेज नहीं बनाने हैं, ठीक है, मुझे दो पेज नहीं बनाने हैं, और हम ये कह रहे हैं कि ये रिलेटेड लिस्ट, ये रिलेटेड लिस्ट और ये रिलेटेड लिस्ट क्विक सिंगल तभी दिखना चाहिए जब स्टूडेंट का रिकॉर्ड टाइप स्टूडेंट हो, नहीं तो ना दिखे।
जी। हम्म, हम्म, जी।
एक तो हमने देख लिया कि हम दो पेज अलग-अलग बना दें,
हाँ जी।
हम्म,
जी।
और दूसरा होता है कि हम इसको हाइड कर दें यहीं से, बेस्ड ऑन रिकॉर्ड हाइड कर दें उसको, बेस्ड ऑन रिकॉर्ड टाइप्स उसको हाइड कर दें। कैसे?
हम्म,
अब लेट से इसको हाइड करना, इस पे क्लिक किया मैंने, ठीक है, क्विक लिंक्स पे।
जी। हम्म।
अब इधर लेफ्ट साइड में अगर देखो, सॉरी राइट साइड में अगर देखोगे तो एक आ रहा है सबसे नीचे सेट कंपोनेंट विजिबिलिटी।
जी।
तो अगर इस पे मैं ऐड फिल्टर पे क्लिक करूँ तो इससे मुझ, ये मुझे पूछ रहा है किसके बेस पे आपको हाइड करना है, रिकॉर्ड के बेस पे, रिकॉर्ड मतलब इस पर्टिकुलर रिकॉर्ड या जिस भी रिकॉर्ड में आपने ओपन किया उसके बेस पे, या फिर डिवाइस के बेस पे, मोबाइल फोन टैबलेट यहाँ पे आएगा, या फिर एडवांस आप और जाना चाहते हो प्रोफाइल्स और भी कई सारी चीजें उनके बेस पे, ठीक है।
हम्म, हम्म, जी। हम्म,
तो हमारी रिक्वायरमेंट सिंपल है, रिकॉर्ड के बेस पे हमें हमारा जो फील्ड है वो है रिकॉर्ड टाइप, नहीं है क्या इसमें?
हम्म,
अच्छा यहाँ नहीं आ रहा रिकॉर्ड, यहाँ नहीं आ रहा रिकॉर्ड टाइप, ठीक है। तो फिर हम एडवांस पे जाएँगे, जब यहाँ पे ऑप्शन ना आए तो हम फिर एडवांस पे जाते हैं।
जी।
अब हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट पे हम सबसे पहले जाएँगे रिकॉर्ड, क्योंकि हमें रिकॉर्ड के अंदर रिकॉर्ड टाइप पे जाना है।
हम्म।
फिर जाएँगे रिकॉर्ड टाइप, और फिर जाएंगे नेम, रिकॉर्ड के अंदर रिकॉर्ड टाइप का नेम इक्वल स्टूडेंट। अगर ये होगा रिकॉर्ड का record type name equal student होगा तभी ये वाली क्विक लिंक्स दिखेगी, ठीक है।
हम्म।
अब अगर इसको हम डन करें तो यहाँ पे अगर देखो तो ये हल्का सा एक बैकग्राउंड येलो कलर में एक वाई वो आई बन के आ रही है, एक आंख बन के आ रही है।
हाँ जी।
वो ये बता रही है कि ये कंडीशनल डिस्प्ले होगा, कंडीशन के बेस पे, ठीक है।
हम्म।
सेम चीज इस पे भी लगा सकते हो। नीचे आएगा ऐड, ऐड फिल्टर, एडवांस, फिर सेलेक्ट किया और यहाँ पे रिकॉर्ड, रिकॉर्ड के अंदर रिकॉर्ड टाइप, ठीक है, रिकॉर्ड के अंदर रिकॉर्ड टाइप और उसका नेम, और जो भी इसका नेम है, इक्वल, सॉरी नॉट इक्वल नहीं, इक्वल स्टूडेंट, ठीक है। एंड अब ये दोनों तुम्हारे शो और हाइड होंगे रिकॉर्ड टाइप के बेस पे, ठीक है, रिकॉर्ड टाइप के बेस पे शो और हाइड होंगे। अब अगर इसको मैं सेव करें, ठीक है, चेंजेस आर सेव्ड, ठीक है, चेंजेस आर सेव्ड।
हम्म।
अगर हम अब वापस यहाँ पे चलें किसी भी एक स्टूडेंट पे, हम लेट से pantherschools पे जाते हैं, pantherschools पे जाते हैं, कोई स्टूडेंट ओपन करते हैं, um, अरुण सिंह, ठीक है, इसको रिफ्रेश करते हैं। मुझे नहीं लगता वो हमको दिखाएगा क्योंकि हम वो हमें असाइन नहीं है रिकॉर्ड पेज, इसलिए नहीं दिखा रहा, ठीक है।
जी।
तो हम यहाँ पे चल के इस पे असाइन कर लेते हैं admin प्रोफाइल को भी, जिससे एटलीस्ट देखने को मिले। तो ऐप है pantherschools और रिकॉर्ड टाइप है हमारा स्टूडेंट, ठीक है, और प्रोफाइल हमारी हो जाएगी pantherschools teacher, sorry pantherschools teacher, standard platform user और सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर, जिससे कि हमें भी दिखे, ठीक है।
हम्म।
सेव किया इसको, फिर से सेव किया, एंड देन अब अगर वापस इसको रिफ्रेश करोगे तो आपको वो उसके लिए दिखेगा, ये यहाँ पे दिख रहा है रिकॉर्ड टाइप के बेस पे, ठीक है, रिकॉर्ड टाइप के बेस पे।
जी।
अब एक काम करते हैं, स्टूडेंट ऑब्जेक्ट पे चलते हैं, स्टूडेंट ऑब्जेक्ट पे चलते हैं और हम पेज लेआउट एडिट करके वहाँ पेज रिकॉर्ड टाइप ऐड करेंगे, ठीक है, पेज लेआउट पे, क्योंकि यहाँ पे अभी पेज लेआउट वाला फील्ड नहीं है, है ना, तो हमें वो ऐड करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
तो स्टूडेंट लेआउट पे चल के ऐड कर देते हैं रिकॉर्ड टाइप, रिकॉर्ड टाइप का इधर ऐड कर दिया, ठीक है, और इसको एडिट पे भी विजिबल, रीड सॉरी डिटेल पे भी कर दिया विजिबल, एंड इसको कर दिया
हम्म,
सेव। ठीक है, इसको कर दिया सेव।
जी।
अब अगर हम वापस जाएं यहाँ पे तो हमको वो रिकॉर्ड टाइप का फील्ड भी दिखेगा, रिकॉर्ड टाइप यहाँ पे कि इसका रिकॉर्ड टाइप क्या है, स्टूडेंट। ठीक है, अब अगर इसका चेंज कर दें हम, इसका कर दें एलुमनाई, अब ये देखो अब ये ग्रेड है, क्योंकि ग्रेड क्यों है, क्योंकि करंट रिकॉर्ड का जो रिकॉर्ड टाइप वो स्टूडेंट है, इसलिए वो ग्रेड है।
हम्म। जी। जी।
ठीक है, अब ये करेगा नेक्स्ट, जो भी वैल्यू अगर डालनी है तो डाल दो, ठीक है, कुछ भी डालना है तो, एंड देन सेव कर दो।
हम्म,
अब देखो कि वो गायब हो गए, वो दोनों ऑप्शन गायब हो गए। तो वो चीज है, ठीक है, तो उस पे जो है क्या कहते हैं, अ, वो हो गया है ना।
हम्म,
तो ये हमारा ऐसे हम डायनेमिक जो है क्या कहते हैं करते हैं, ठीक है, ऐसे हम डायनेमिकली उसको कर देते हैं।
जी।
तो ये हमारा था डायनेमिक हम कैसे शो और हाइड करते हैं। तो अगर हमें, अ, नहीं चाहिए कि हम मल्टीपल नहीं बना सकते हैं तो हम डायनेमिकली शो और हाइड कर सकते हैं।
जी।
ठीक है, ये चीज है।
हम्म।
लास्ट चीज है रिकॉर्ड पेज की अगर हम बात करें तो वो ये है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे ऑब्जेक्ट के लिए कितने रिकॉर्ड पेज बने हैं।
हम्म।
ठीक है, तो उसके लिए हमें उस ऑब्जेक्ट पे जाना होगा, उसके लिए हमें उस ऑब्जेक्ट पे जाना होगा और उस ऑब्जेक्ट पे जाके अगर देखोगे तो एक लाइटनिंग रिकॉर्ड पेजेस करके एक आता है और वहां पे वो बता देगा कि आपके पास कितने रिकॉर्ड पेज हैं, कितने रिकॉर्ड पेज हैं वो बता देगा आपको।
हम्म। जी।
ठीक है,
हम्म।
तो ये जो हमारा है ओवरऑल, ये जो ओवरऑल है वो है हमारा सिर्फ और सिर्फ लाइटनिंग रिकॉर्ड पेज के लिए। अभी तक हमने आगे जो हमारा होम पेज एंड ऑल है वो हम कल बात करेंगे। कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट?
भैया नहीं, क्लियर है भैया। हम डायरेक्ट मतलब डिटेल पेज पे जाके भी क्रिएट कर सकते हैं ना, लाइटनिंग ऐप बिल्डर न्यू और असाइन लिखा था वहीं से, वहाँ पे असाइन का भी था ना।
कहाँ पे?
हम्म, जो लास्ट में बोला था।
हाँ, यहाँ से कर सकते हैं क्रिएट, यहाँ से व्यू असाइनमेंट्स भी कर सकते हैं।
ओके ओके ठीक। हम्म हम्म, ठीक है।
तो वो चीज़ है।